Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. कैसे हैं फ्रेंड, उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड, इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे जेपी यूनिवर्सिटी छपरा स्नातक पार्ट थर्ड सेशन 2019-22 एंड Special परीक्षा, जो कि आप सभी को मालूम है कि प्रैक्टिकल का डेट शीट और सेंटर लिस्ट जारी कर दिया गया है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के अंत में आपको मिल जाएगा, उसको जा कर के आप पहले देख लेंगे, उसके बाद इस वीडियो को देखेंगे। फ्रेंड, आप सभी को मालूम है कि आपका ऑनर्स पेपर का एग्जाम पूर्ण रूप से कंप्लीट हो चुका है। अब बाकी है तो जीईएस का एक पेपर बाकी है, वो भी आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद प्रैक्टिकल आपका होने वाला है। तो हम बात करेंगे आखिर प्रैक्टिकल में कितना एक्सपेरिमेंट बनाना होगा, प्रैक्टिकल फाइल बनाना होगा या प्रैक्टिकल कॉपी बनाना होगा। सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक एक करके देंगे। कितना एक्सपेरिमेंट बनाना है, आपको क्या क्या लेकर के जाना है एग्जाम सेंटर पर, सभी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से एक एक करके देने वाले हैं। तो आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को जरूर दबा दें। फ्रेंड, एक काम आप लोग जरूर करें, अगर अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो जा करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे SK Sonu Tech World तो वहां पर मेरा चैनल आ जाएगा। तो टेलीग्राम ज्वाइन करने से क्या फायदा होगा? देखिए फ्रेंड, आपका जो प्रैक्टिकल एग्जाम होता है और रोल नंबर के हिसाब से होता है या कॉलेज के अनुसार होता है, ये तो कंफर्म है कि आपका जो सेंटर दिया हुआ है वहीं पर एग्जाम होगा। लेकिन वहां पर आपको मालूम है कि पाँच छः दो हज़ार तेईस से लेकर के दस छः दो हज़ार तेईस तक आप लोगों का प्रैक्टिकल का एग्जाम होना है। तो उसी के बीच में आप लोगों का एग्जाम होगा। तो आपके कॉलेज का किस डेट में होगा वहां पर, ये आपको बताने के लिए अलग से डेट शीट को जारी किया जाता है, जो कि आपका एग्जाम सेंटर जारी करता है। तो जैसे ही एग्जाम सेंटर जारी करेगा हमको मालूम चलेगा, हम वहां पर अपलोड कर देंगे टेलीग्राम पर, तो आप सभी जान सकेंगे कि आपके कॉलेज का एग्जाम किस डेट में होने वाला है। तो आप सभी जाकर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। चलिए अब हम बात करते हैं कि आखिर आप लोगों को प्रैक्टिकल फाइल बनाना होगा या प्रैक्टिकल कॉपी बनाना होगा। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर साफ साफ शब्दों में कहा जाए तो आप सभी प्रैक्टिकल फाइल बनाएं, प्रैक्टिकल कॉपी नहीं बनाएं। अगर आप लोग प्रैक्टिकल कॉपी बनाते हैं तो आप लोगों को परेशानी हो सकती है, क्योंकि वहां पर एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करता है कि आपसे प्रैक्टिकल कॉपी में आएगा या प्रैक्टिकल फाइल में आएगा। प्रैक्टिकल फाइल तो हर हाल में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रैक्टिकल कॉपी होगा तो आप लोगों को परेशानी हो सकती है। तो आप सभी प्रैक्टिकल फाइल बनाएंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो आप सभी प्रैक्टिकल फाइल ही बनाएं। अब हम बात करते हैं कि आखिर कितना एक्सपेरिमेंट को बनाना होगा। देखिए फ्रेंड, पर सब्जेक्ट में आपको जो भी सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल होगा उसमें आपको पांच एक्सपेरिमेंट हर हाल में बनाना होगा, उससे आपको कम नहीं बनाना है। आपको पांच एक्सपेरिमेंट कम से कम बनाना है, उससे अधिक आप लोग बना सकते हैं। देखिए फ्रेंड, एक और बात यहाँ पर बताना चाहूँगा, आप सभी के मार्केट में इसका गेस पेपर उपलब्ध है, तो आप सभी अपने मार्केट से लेकर के जल्द से जल्द बनाने की कोशिश करें, क्योंकि अब आपके पास समय नहीं है, क्योंकि पाँच छः दो हज़ार तेईस से आप लोगों का प्रैक्टिकल स्टार्ट है।
अब हम बात करते हैं आगे की आखिर प्रैक्टिकल सेंटर पर क्या कुछ लेकर के आपको जाना होगा। फ्रेंड, सबसे पहले तो इस बात को भी जान लें आप लोग कि आप लोग जब सेंटर पर जाएंगे तो वहां पर भी एक प्रैक्टिकल में आप लोगों को एक कॉपी लिखना होता है। तो आप सभी अपने पास एक प्रैक्टिकल फाइल, एक आधार कार्ड, एक एडमिट कार्ड, एक पेन, पेंसिल, जो भी आपका कटर होगा, रबर होगा, इन सभी को लेकर के जाना है। इसके अलावा आप लोगों को कुछ नहीं ले जाना है। पेन एक से दो ले सकते हैं, बैग वैग लेकर आपको नहीं जाना है, मोबाइल लेकर के आप लोगों को नहीं जाना है। तो फ्रेंड, इस तरह से मैं कोशिश किया हूँ कि एक एक पॉइंट को क्लियर कर दूं, क्योंकि मेरा कोशिश होता है कि हर पॉइंट को मैं क्लियर कर दूं। मैं कोशिश किया हूं कि आप सभी को क्लियर कर दूं ताकि आप सभी को कोई कंफ्यूजन नहीं हो सके। फिर भी आप लोगों को कोई कंफ्यूजन है तो comment बॉक्स में comment करें, मैं तो हूं आपको जवाब देने के लिए, तो आप सभी comment कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।